हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Unfiltered Talks में। I hope आप सभी बिल्कुल ठीक होंगे। तो जो आज का हमारा पॉडकास्ट है बहुत ही स्पेशल होने वाला है, क्योंकि हरियाणा के जाने माने आर्टिस्ट हेमंत फौजदार आज हमारे शो पर आए हैं। आपने ट्यूशन बदमाशी का सॉन्ग तो सुना ही होगा। तो जो आज का पॉडकास्ट है बहुत ही ज्यादा स्पेशल है।
बदमाशी बदमाशी तो ये खैर ये क्या है बच्चे पने की बातें ये तो। तीन गर्लफ्रेंड रही है मेरी और थर्टी फोर लैक्स के आसपास की वो वीडियो और वो ऑडियो।
तो आपका
तो मैंने कि जो करना है वो छाती ठोक के करना ही है फिर। तो मेरे को ऐसा लगा मेरी मतलब कि लाइफ जो होती है ना वो वहीं पर रुक गई।
तो सर मैं आपका स्वागत करती हूँ हमारे शो पे।
बहुत बहुत thank you ma'am आप लोगों ने हमें बुलाया।
सर thank you तो आपका जो आप हमारे शो पे आए।
नहीं नहीं मैम thank you ऐसी वाली कोई ऐसी बात नहीं है।
आप हरियाणा आपने हरियाणवी इंडस्ट्री में इतना नाम बनाया, आप ऐसे मुकाम पे पहुंच गए इस इंडस्ट्री में, आपने इतने सारे हिट सॉन्ग्स दिए। आपको कब लगा कि आपको इस इंडस्ट्री में जाना है?
मैम एक्चुअली क्या है ना कि मैं जैसे पहले ट्वेल्थ क्लास में था ना जब इलेवन ट्वेल्थ में काफ़ी हेल्दी था।
हम्म।
अब तो मैं हम वैसे क्या है ना कि मेरे बाबूजी पहलवान रहे हैं तो उन्हें थोड़ा सा ऐसा रहता है कि बच्चे क्या फिट रहने चाहिए।
हाँ।
तो उनकी डांट ने ना तो हम एक्सरसाइज एक्सरसाइज करनी शुरू करी, जिम विम गया, थोड़ी पर्सनैलिटी ठीक हो गई। अब क्या होता था कि मैं जैसे कभी कभी कहीं बाहर जा रहा हूँ तो मैं एक दिन एक मेडिकल स्टोर पे गया तो वहाँ पे एक बंदे ने मेरे से बोली कि भैया आपको मैंने कहीं देखा है। मैंने कि मुझे लगा लोकल हूँ, मैंने कि यहीं कहीं देखा होगा फिर इसने। कह रहा नहीं नहीं भैया आपको मैंने टीवी में देखा है।
अच्छा।
मैंने क्या टीवी में? मैंने कि चल फिर मैंने कंफ्यूजन होगी कुछ, मैं आ गया। तो फिर मैं एक बार मैं हाँ 2020 की बात I think, मैं गया हुआ था दुबई।
दुबई।
मैं दुबई मॉल में घूम रहा तो तीन चार वो आ, मतलब कि लड़कियां टाइप सी और उन्होंने बुरखा वगैरह पहना हुआ था, तो वो आई कि फ़ोटो ले लें हम।
आपके साथ?
हाँ तो मैंने कहा फ़ोटो, कहते आप वो आ, किसी मूवी में देखा है हमने आपको इंडियन, ऐसे करके उन्होंने कुछ बोला।
हाँ।
तो मैंने कहा यार, तो फिर तब से ना मुझे वो चीज़ रियलाइज़ हुई कि जब लोग ऑलरेडी, क्योंकि क्या है ना कि वो ऑब्वियसली पर्सनैलिटी देख के मेरी या वो तरीका थोड़ा देख के वो चीज़ वो हो रही थी, फिर मुझे रियलाइज़ हुई ये चीज़ कि मैंने कहा यार चलो जब इतना प्यार और ऐसे लगाव मिल ही रहा है तो मैंने कि क्यों नहीं इंडस्ट्री में ट्राई करते हैं।
हाँ। इस हाँ।
फिर मेरे भाई साहब हैं बड़े, तो भाई साहब हैं तो उन्होंने जैसे उनकी उनकी थोड़ी पकड़ मतलब इस साइड हरियाणा में जो है, तो वहाँ उन्होंने फिर करी।
हाँ।
फिर उसके बाद वो मेरे साथ लगे रहे और उन्होंने फिर मुझे पुश दिया कि तू कर, कोई बात नहीं कर। फिर तब से इस चीज़ की शुरुआत हुई है।
तो बेसिकली आप इस इंडस्ट्री में अपने भाई साहब की हेल्प से आए हैं, उनका पूरा हाथ है आपके।
हाँ पूर्व हम मैं तो भाई साहब तो खैर जी मेरे मेरे लिए ऐसे हैं जैसे भगवान हो।
अच्छा।
हाँ मेरे लिए जहाँ भगवान है ना वहीं मेरे भाई साहब हैं। उनसे मैं उनसे ज़्यादा प्यार मैं इस दुनिया में किसी से नहीं कर सक करता ना कर सकता कभी।
हाँ, उन्होंने भी तो आपको बराबर ही प्यार दिया है, बिल्कुल।
हाँ।
तो जब आपने इस इंडस्ट्री में शुरुआत की, एक्टिंग की और आपने गाने किए, तो आपको क्या-क्या चीज़ें देखने को वहाँ पे मिली, क्या-क्या चीज़ें आपको अच्छी लगी, बुरी लगी वहाँ पे?
बेसिकली मैम जब हमने स्टार्ट करी ना ये चीज़, तो हमें क्या है ना कि आ, बंदे मतलब स्टार्टिंग में ही ना जेन्युइन मिल गए।
हम्म।
देखो मैं सच बोलूँ तो मैं अब क्या है इसमें, क्योंकि क्या है ना कि इंडस्ट्री बदनाम है ये कि लोग धोखाधड़ी करते हैं, पैसा खा लेते हैं, ये कर लेते हैं, वो खा लेते हैं। लेकिन जब स्टार्टिंग में मुझे मिले ना, स्टार्टिंग वाले जो मिले वो बंदे सारे ही जेन्युइन थे।
हम्म।
उनके साथ हमारा अच्छा रहा, काफ़ी अच्छा गाना वो आप लोग जानते भी हो ट्यूशन वाला, वो काफ़ी हिट भी है, अब भी चल रहा है वो।
हम्म।
खैर तब तक काफ़ी चीज़ें ठीक रही, लेकिन हाँ आगे आगे लोग फिर थोड़े बहुत वैसे मिले। तो अब हर तरीके के लोग हैं।
हम्म।
हाँ जी।
आपका जो गाना था जैसे आपने बोला ट्यूशन वाला, इस गाने की वजह से आपको बहुत फेम मिला।
हाँ जी।
तो कभी ऐसा हुआ है कि इस गाने की वजह से ही जो फेम मिला है उसके चक्कर में आपको कभी मुसीबत हो गई हो, कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ गई हो, क्योंकि आप एक फेमस पर्सनालिटी बन चुके थे?
मैम मुसीबत तो खैर एज सच तो खैर नहीं, लेकिन हाँ ये है कि जैसे मैं बताया कि इंसान इंसान हर टाइप के होते हैं, तो कोई अब जैसे गाड़ी में कहीं जा रहे हैं आ रहे हैं तो कुछ परेशान करने वाले हो गए या कोई जानबूझ के करते हैं जो हरकतें, तो वो थोड़ी बहुत फेस करने को मिलती है, लेकिन एज सच कभी कोई बहुत ज़्यादा ओवर दिक्कत नहीं हुई मुझे।
हम्म। बिल्कुल। आपके इत- ये जो लंबे बाल हैं वैसे तो आपके ऊपर बहुत ज़्यादा सूट करते हैं और इसके पीछे बहुत लड़कियां फ़ैन होंगी आपकी, बट इसके पीछे राज क्या है? आपने स्टार्टिंग से ऐसे लंबे बाल रखे हैं या अभी कुछ सालों में?
नहीं नहीं, इसके पीछे एज सच कभी कोई मतलब कि माइंड नहीं बनाया हुआ था कि लंबे बाल ही रखने हैं।
हाँ।
अब क्या हुआ कि जैसे गाना करना था तो मैं क्या करता था कि पहले मैं रखता था तो बीच में से जैसे बड़े और साइड से मैं कट रखता था, जो बेसिकली स्टाइल चल रहा था सबका।
हम्म।
तो फिर क्या हुआ कि उससे बोर हो गए तो मैंने जनरली ही बढ़ाने शुरू कर दिए। तो फिर वो गाने की प्लानिंग स्टार्ट हो गई, तो वो हाँ, तो वो उन्होंने बोला कि अब फिर वो डायरेक्टर वगैरह जो थे कि ऐसे अब इन्हें बड़े ही करो, इन्हें कटवाना मत।
लुक बन गया आपका परफेक्ट।
अब वो ऐसे बढ़ते गए बढ़ते गए बढ़ते गए, अब इतने बड़े हो गए कि मैं इन्हें कटवाने का मेरा मन ही नहीं करता।
अच्छे लगता है
अब अच्छे भी लगते हैं और वो फिर थोड़ी सी अब आदत सी भी हो गई है।
लंबे बाल।
हाँ, तो बस यही है इनके पीछे तो।
अ, जो हरियाणवी इंडस्ट्री है उसमें जो सॉन्ग्स हैं इतने ज़्यादा चल रहे हैं, कहीं पे भी जाओ हरियाणा के गाने बजते रहते हैं। उनको देख के पंजाबी जो आपकी इंडस्ट्री है और बॉलीवुड है वो काफ़ी इन्फ्लुएंस हो रहे हैं। तो क्या जो हरियाणवी इंडस्ट्री है वो मूवीज़ और वेब सीरीज़ की ओर बढ़ रही है?
मैम मूवीज़ और वेब सीरीज़ तो ऑलरेडी हरियाणा की आ रही हैं, आ भी चुकी हैं कुछ, लेकिन क्या है ना कि एक तो बजट की वजह से और एक प्लेटफॉर्म की वजह से क्या है ना कि वो ग्रो नहीं कर पा रही इतना ज़्यादा।
हम्म। हाँ।
लेकिन अब स्टार्ट हुई है, जैसे कि मेरा गाना आया था तो हमने वो बेसिकली इतना बड़ा गाना इसलिए बनाया था क्योंकि हम जो एक हरियाणा का जो एक स्टेटस है ना, जो लोगों का माइंडसेट था उसे चेंज करना चाहते थे।
हम्म। ऊपर करना चाह रहे हैं।
तो वो ये मान लो आपकी वो हरियाणा का सबसे बड़ा गाना है। हरियाणा का क्या वीडियो वाइज देखोगे ना तो वो शायद पंजाब का भी बड़ा गाना है।
हाँ जी।
आप उसमें वीडियो देखोगे ना कि उसमें काफ़ी लोकेशन लोकेशंस और काफ़ी मतलब कि काफ़ी चीज़ें हमने यूज़ करी हुई हैं।
हम्म।
तो एक वो एक हरियाणा का जो एक वो स्टैंडर्ड था ना, वो अप करने के लिए हमने वो इतने इन्वेस्टमेंट करके वो गाना करा था। बाकी आगे आगे आएँगी अच्छी चीज़ें आ रही हैं, हम भी प्लानिंग कर रहे हैं वैसे वेब सीरीज वगैरह की, मूवीज़ की हमारी भी चल रही है, तो उसमें हम हरियाणा को पूरा अपना ऊपर लेके जाएंगे, ऐसी कोई वो नहीं है।
हम्म। आपकी जो पहली एल्बम थी, वीडियो थी, वो कितने बजट की थी, कितने हज़ार, मतलब कितने पैसे लगे उसको बनाने में?
मैम उसमें अराउंड अराउंड अगर वैसे जनरल पूरा ही देखा जाए, अगर पूरी ही कॉस्ट में निकालूं तो शायद twenty six twenty seven lakhs की तो वो वीडियो थी, और तीन के आसपास की I think audio होगी।
हाँ जी।
बाकी कुछ हमारा वैसे जैसे कि आना जाना रहना वना वो एक्सपेंस आदमी दो तीन लाख रुपए वो मान लो, क्योंकि आदमी तीन चार महीने कहीं करेगा तो वो चीज़ हो जाती है। तो मतलब thirty thirty two thirty three thirty four lakhs के आसपास की वो वीडियो और वो ऑडियो थी।
हम्म। तो आपका जो पहला सॉन्ग था वो कैसा गया था, मतलब आपको क्या फील हुआ था जब सॉन्ग को किया था आपने?
अब वो ना मैं आपको बताऊं बेसिकली तो वो गाना ना मैंने मतलब कि मैंने कभी एक्टिंग सीखी नहीं है मैम।
हम्म।
अब वो जो गाना भी मैंने कराया ना वो मैंने पहली बार कैमरा फेस किया था।
हाँ जी।
तो लोगों को क्या होता है कि थोड़ी शाइनेस होती है, कंफर्टेबल नहीं हो पाते। लेकिन हम में क्या है ना कि हम थोड़े से, हम में कॉन्फिडेंस थोड़ा कुछ ओवर ही ज़्यादा है।
<laughs> अच्छी बात।
तो हम लोग क्या है ना कि चीज़ों से थोड़े भागते नहीं है, डरते नहीं है। तो मैंने कि जो करना है वो छाती ठोक के करना ही है, फिर गलत होगा सही होगा कोई बात नहीं, गलत होगा दोबारा कर लेंगे, उसके बाद दोबारा कर लेंगे।
हाँ जी।
तो बेसिकली बहुत मजा आया मुझे तो। मैं मतलब कि गानों में क्या होता है ना कि जैसे एक तो हो गया एक्टिंग वाला पार्ट, एक हो गया जो वो सिंक देने होते हैं। अब सिंक, अब एक्टिंग वाले मुझे पूरे दिन बहुत मजा आए। अब शाम को उन्होंने कहा कि सिंक देने हैं लड़की के साथ। अब मैं क्या है कि मैं थोड़ा सा लड़कियों के मामले में हूं भी थोड़ा सा ऐसा, मैं कंफर्टेबल बहुत जल्द एक मतलब नहीं हो पाता मैं। अब सिंक में ऐसा होता है कि कंधे पे हाथ रख लिया या कमर पे रख लिया या फिर नॉर्मल हाथ पकड़ लिया, तो अब वो चीज़ मैं मेरे पे नहीं होती। और मैं ऐसा हूं कि मतलब मैंने एक चीज़ सीखी हुई है। अब लोग क्या है कि जनरली सिंक दे रहे हैं फॉर एग्जाम्पल, तो वो क्या करेंगे कि मतलब कि स्टार्ट हो गया तो वो जनरली जैसे हाथ रख लिया पकड़ लिया, गलत वे में नहीं बोल रहा मैं वैसे, लेकिन जनरली स्टार्ट कर दिया।
हाँ, हाँ।
लेकिन मेरी अब एक आदत ऐसी कि मैं लड़की से सबसे पहले पूछूंगा उसके कान में, मैंने कि मैं अगर हाथ रखूं कंधे पे तो मैंने कि आप कंफर्टेबल हो, तो वो तो ऐसे होती है कि कहती हाँ हाँ, क्योंकि उन्हें तो ये है ना कि काम ही है हमारा।
हाँ जी, शूटिंग उनको कंटिन्यू रखनी है।
हाँ, तो लेकिन मेरी एक आदत ऐसी है कि मैं हमेशा करने से पहले पूछूंगा उनसे।
तो बस वो उस गाने में मुझे सिंक नहीं एक मैं दे पाया, आप देखोगे तो उसमें सिंक है ही नहीं मेरे।
अच्छा जी।
हाँ मेरे सिंक है नहीं उसमें, तो बस वो पार्ट मुझे थोड़ा सा वो लगा, लेकिन बाकी सब बहुत अच्छा था उसमें।
जी, बिल्कुल और गाना बेसिकली बहुत बढ़िया था।
हाँ हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
तो जैसे कि आपने बोला लड़कियों से आप शर्माते हैं या एक तरीके से हिचक है आपके अंदर ऐसे सीन्स करने में, तो रियल लाइफ़ में आपकी कितनी गर्लफ्रेंड्स रही हैं या कह लें कभी आपको प्यार हुआ है या नहीं हुआ है?
गर्लफ्रेंड मैम मेरी रही है ए, एक दो आ, तीन।
<laughs> काउंट करनी पड़ रही है सर आपको। 3।
हम्म तीन गर्लफ्रेंड रही है मेरी। और हाँ एक से मुझे मतलब कि बहुत प्यार है, आज उससे अब भी प्यार है बहुत। और अगर अगर वैसे जनरल बताऊं तो मैं उस उससे मतलब कि काफ़ी ओवर प्यार है, उसके साथ बहुत ज़्यादा नहीं रहा, दो तीन साल लेकिन हो गए हैं, काफ़ी अप्स एंड डाउन भी रहे हैं ज़िंदगी में बहुत, लेकिन तब भी लगाव उसी से सबसे ज़्यादा है। एक के साथ मैं रहा था वो आ, पाँच या साढ़े पाँच साल, उनके साथ थोड़ा सा ऐसा था कि एक रिस्पेक्ट थी, एक केयरिंग थी, लेकिन एक जो बेसिक असली प्यार जिसे कहता ना आदमी, जिसमें आदमी सब चीज़ झेल भी लेता है और कुछ भी बोल भी देता है, कुछ कर भी देता है।
हुँ, हुँ। हाँ। कंफर्टेबली तरीके से एक रहना।
हाँ मतलब कि आदमी मतलब कि जैसे अपने घर में अपने घर वालों के साथ रहता है ना, वो चीज़ बेसिकली मुझे, हाँ मतलब कि जो मेरा मतलब कि पाँच साल वाले में तो खैर चलो एक नॉर्मल अपना रहा, अपना अच्छा रहा रिस्पेक्ट वाला तरीके से, वो फिर उसके बाद जब उनका वो मेरा खत्म हो गया, उसके बाद मेरा जिनके साथ हुआ उनके साथ बेसिकली मुझे ये चीज़ फील हुई।
हुँ। उसके साथ फ़ील हुई आपको। हुँ।
और आज भी मेरी उनसे अच्छी वो है, मुलाकात है, बातचीत है पूरी। बाकी कभी देखेंगे कुछ किस्मत में जो लिखी होगी देखी जाएगी।
नहीं, आपकी इस बात से मुझे बिल्कुल स एक चीज़ समझ में आई कि जो प्यार होता है ना, उसमें जो फ़ीलिंग जो होती है ना फैमिली वाली, जिसमें आप हर चीज़ शेयर कर सको, वो ही असली प्यार होता है, जिसमें आप घर की बातें भी कर रहे हो, वो भी घर की बातें कर रहे हैं।
हाँ मतलब कि बेसिकली हमें सोचना नहीं है कुछ करने से पहले, हम आराम से कैसे भी बैठे हैं, कैसे भी आदमी अपना नॉर्मल तरीके से भी कपड़े पहन सकता है, मतलब ये नहीं सोचना कि हमें लुक ना दिखना कैसे है।
हाँ। दिखावा दिखावा नहीं है, बेसिकली दिखावा नहीं है।
हाँ मतलब एक ओपन है बिल्कुल।
हुँ। तो दोस्ती को लेके आपके क्या मायने हैं? दोस्ती आपकी लाइफ़ में कितनी इम्पोर्टेंट है?
मैम दोस्त मेरे चार या पांच होंगे बस, और टचवुड ही सारे इतने अच्छे हैं, सारे ही इतने सपोर्टिव हैं कि हमेशा वो मेरे लिए हमेशा खड़े रहते हैं, कैसी भी कुछ भी कुछ भी हो, मैं भी उनके लिए हमेशा खड़ा हूँ, वो भी मेरे लिए हमेशा खड़े रहते हैं। मुझे गलत दोस्त कभी नहीं मिले, बाकी चार पांच हैं वो अच्छे हैं सारे और वो ज़िंदगी भर रहेंगे, ऐसी कोई वो नहीं।
मैंने आपके सोशल पेज पे देखा था, इंस्टाग्राम पे और आपके जितने भी सोशल पेज हैं, वहाँ पे देखा था आपको गाड़ियों का बड़ा शौक है। आपकी फ़ेवरेट कार कौन-सी है?
हाँ मेरी फेवरेट कार मैम अभी दो तीन महीने से मतलब कि ऐसा ऐसा पहले नहीं था कोई फेवरेट थी, लेकिन अब मेरी रूबी कौन ही है, क्योंकि आ, वो मेरे को क्या है ना कि उससे लगाव काफ़ी एक तो इसलिए अब ज़्यादा है क्योंकि जब मेरे डॉग की डेथ हुई थी तो मैं उससे अपने साथ पीछे बिठा के लाया था उसी में। तो मुझे अब उसमें मैं उसमें ही रहता हूँ ninety five percent of the time क्योंकि मुझे ना ऐसा फील होता है कि वो जैसे मेरे साथ पीछे ही बैठा है वो।
आपका पेट।
हाँ।
तो बेसिकली आप पेट लवर हैं। आपने बताया आपका डॉग की डेथ हुई, आपका डॉग आपके साथ कितने सालों तक रहा?
मैम वो मेरे साथ था अराउंड साढ़े आठ नौ साल तक।
इतना लंबा टाइम आपने उसके साथ गुजारा, एक अटैचमेंट
अटैचमेंट तो मैम उसके तो खैर मैं वर्ड्स नहीं है जो अटैचमेंट है उससे। मतलब आज आप मतलब कि उसे दो तीन महीने हो गए, लेकिन अब भी मैं हर दूसरे या तीसरे दिन मेरे आँसू निकल ही आते हैं उसके लिए।
सोच के।
हाँ वो डॉग नहीं था एक्चुअली, वो हमारे घर का सातवां मेंबर था। इंसान मान लो आप उसे बिल्कुल हमारे लिए तो। तो वो जिस दिन गया भी ना वो <clears throat> तो उस दिन ऐसा माहौल था घर में कि जैसे किसी इंसान की डेथ हो जाती है ना, सेम वैसे।
हाँ जी।
तो और <clears throat> एक चीज़ मैं बताऊंगा कि वो अब पता नहीं लोग इसे ठीक माने गलत माने, हम थोड़े ऐसे हैं कि हमें जो सही लगता है ना हम वही करते हैं। और हमें पता है कि हमें किसी को कोई ना एक्सप्लेनेशन नहीं देनी, क्योंकि वो ऊपर बैठा ना वो देख रहा सारी चीज़ें, उसे पता है कि कौन क्या कर रहा है, सही कर रहा है गलत कर रहा है। तो लोग जैसे क्या है कि सोचते हैं कि यार चलो डेड बॉडी है, अपने शमशान बनाए हुए हैं या जनरल कहीं दूर अपना ये करके।
हाँ, हाँ।
मैंने वो अपने घर में ही बरी किया हुआ है।
आपने अपना पेट।
हाँ, मैं अब मेरा नया घर बन रहा है तो मैंने उसके पीछे वाले लॉन में ही उसे बरी करा हुआ है अपने पास ही, सिर्फ एक उससे कि वो कि वो एक हमेशा मेरे पास ही रहेगा यहीं।
हम्म। वो जुड़ा।
वो एक फील जो है ना वो एक हमेशा मुझे रहेगी कि ये बैठा है यहाँ पे।
आपको वो फील होता है कि नहीं आपके सराउंड है वो, वहाँ पे होने की वजह से।
हाँ, तो इसलिए वो वहीं पे हमने बरी किया। बाकी और डेली का मेरा रूटीन है अब भी तीन चार महीने से कि मैं डेली वहाँ एक बार तो मिनिमम जाऊँगा ही जाऊँगा, नहीं तो दो टाइम में वहाँ पे काम चल रहा है वैसे, तो मैं दो बार जाऊँगा वहाँ पे। मैंने हनुमान जी बिठाए हुए हैं उसके पास उसकी उसका ध्यान रखने के लिए। और मैं और मतलब एक तो जब से वो गया है ना, मतलब कि मैं पहले मंदिर पूजा वूजा मैं करता नहीं था, मैं भगवान मतलब मानता था इन चीज़ों में, लेकिन मैं करता नहीं था। तो पता नहीं क्या जब से वो गया है ना तब से उसने पता नहीं मुझे ऐसा क्या पूजा में और उसमें लगाया है कि मेरी डेली की आदत है कि मैं कम से कम कम से कम एक तो एक बार तो मिनिमम है, और ये एक बार हनुमान चालीसा तो ऐसी है जैसे कि पढ़नी ही पढ़नी है, नहीं तो मेरी डेली कम से कम आठ बार नौ बार दस बार हनुमान हनुमान चालीसा पढ़ने की आदत।
हनुमान चालीसा पढ़ते हैं। तो बेसिकली आपकी आस्था जो है हनुमान जी को लेके बहुत ज़्यादा है।
हाँ, मैं हनुमान जी मैं काफी मानता हूँ। मैं मतलब मुझे ऐसे लगते हैं वो थोड़े कि फ्रेंडली सा फील होता है।
हाँ, ये बात आपने बिल्कुल सही कही। हनुमान जी के गानों से ही ऐसा फील होता है, एक ना गूज़बम्प से आते हैं उनके गाने सुन के।
हम्म।
देखिए कभी भी ऐसा लगता है कि भाई कुछ है, कुछ हाँ, एनर्जी फील होती है।
तो मतलब कि एनर्जी फील होती है वो एनर्जी। हाँ, तो मुझे हनुमान जी से तो मतलब मैं हनुमान जी को ही मानता हूँ।
तो मैं जैसे ही अपना सुबह सबसे पहले जाऊंगा वहाँ पे, अपना करके पूजा वगैरह, फिर उसके बाद मैं अपनी हनुमान चालीसा वगैरह पढ़ के फिर मैं अपना जिम चले जाऊंगा, बाकी जो काम है वो मैं स्टार्ट करता हूँ।
आपका फैमिली बैकग्राउंड जो है वो कैसा है, मतलब कहाँ से है आपका फैमिली बैकग्राउंड? आपकी फैमिली में भी इंडस्ट्री से ही लोग हैं या कुछ और रहा है?
नहीं नहीं मैम, हम आई इंडस्ट्री से कोई भी नहीं है हमारी फैमिली में।
हम्म।
मतलब बेसिकली क्या है कि हम लोग वैसे हैं राजस्थान से।
हाँ जी।
तो अब राजस्थान मतलब कि हम भरतपुर साइड से हैं, तो भरतपुर फरीदाबाद से होगा अराउंड अराउंड 150 होगा, 170 किलोमीटर दूर होगा। तो मेरे जो बाबूजी हैं ना, मेरे फादर, ये सब उनका ही आ, करा हुआ है। वो ना चौदह साल की उम्र में आ गए थे राजस्थान से अकेले यहाँ पे, कोई सपोर्ट नहीं, कुछ भी नहीं।
राजस्थान से पर अच्छा।
और चौदह साल का बच्चा होता भी कितना बड़ा है। तो मेरे बाबूजी ने ना मैम ऐसा कोई काम नहीं होगा जो जो किया ना हो।
किया ना हो।
उन्होंने नौकरी भी करी हर जगह, उन्होंने सीमेंट के जो कट्टे होते हैं वो भी उन्होंने करे हैं, रखे हैं इधर उधर अपना। और तो उसके बाद अपने उन्होंने मेहनत करी है और सारी चीज़ों में हमें भी हमेशा उन्होंने यही चीज़ सिखाई है कि कभी भी किसी का ना एक तो गलत नहीं चाहना, कभी किसी का हक नहीं खाना। और सबसे ज़्यादा उन्हें इत, गरीब आदमियों से उन्हें इतना लगाव है, इतना लगाव है कि मतलब कि उनके उन मतलब कि हम उनके पीछे मतलब हमें भी गालियाँ वो दे देते हैं।
हम्म।
जैसे क्या होता है कि जैसे हमारा मेन काम वैसे फूड का कैटरिंग का है, बाकी वैसे दो तीन मल्टीपल बिजनेस हैं, खैर मेन हमारा फूड का और कैटरिंग का है। तो अब जैसे क्या है कि सैलरी होती है, तो अब ये होता है कि बेसिकली जैसे फिक्स है डेट, सात तारीख को हो गई या दस तारीख को हो गई।
हाँ जी। हाँ, एक तारीख हो गई, हाँ।
मतलब हमारी कंपनी में क्या होता है ना कि थोड़ी सात और दस होती है, क्योंकि थोड़ा कंपनी का रूटीन अलग चलता है। तो अब क्या होता है कि जैसे कभी कभी थोड़ा ढील या ऑफिस वालों ने दे दी, या हल्की बहुत हमारे से हो गई या ऊपर नीचे हो गई, तो आप ये लगाओ कि अगर सात तारीख को उनकी गरीब आदमियों की या लेबर जो काम कर रही है वो तो देखो यार खाती है और कमाती है, खाती है कमाती है, ऐसा रहता है उनका तो।
बिल्कुल, उनका खर्चे का फिक्स रहता है कि यहाँ से आएगा यहाँ लगाना है।
हाँ, तो वही कि अगर वो सात तारीख को नहीं हुई ना, तो आप ये समझो कि रात को हमें गाली पड़नी ही पड़नी है।
आपके पिताजी से?
हाँ, दो सौ परसेंट हमें भी पड़नी है और ऑफिस के जो स्टाफ के मेंबर है ना सब, उन्हें भी पड़नी है कि इनकी सैलरी कैसे नहीं हुई। तो उन्हें काफी लगाव है उनसे, क्योंकि उन्होंने क्या है ना कि वो फेस देखा है।
उन्होंने वो उन्होंने वो दौर जिया है, इसीलिए उनको पता है क्या क्या परेशानियां होती हैं लाइफ में।
तो वो ये कि तो उनसे हमने काफ़ी क्वालिटीज़ ली हुई हैं। तो बाकी हम तो कोशिश करते हैं कि उन्हीं की राह पे हम लोग चलते हैं। और तो जो भी ये सब करा हुआ है, जो भी हम आजकल ये पहन के ये पहन के घूम रहे हैं गाड़ियों में इतनी महंगी महंगी, तो वो मेरे बाबूजी की ही करी हुई है।
सब पिताजी का है।
बाकी मेरे ब्रदर हैं, भाई साहब जो है मेरे, उनका काफ़ी हमेशा सहयोग और हेल्प, अब वो हेल्प बिल्कुल पूरी उनकी है।
हाँ जी।
मतलब ये है कि उनके कंधों पे से जो वो एक वो है, वो अब भाई ने ले रखा है, अब वो आगे कर रहे हैं।
हाँ जी, बिल्कुल अच्छी बात है। आपके पिताजी का सपोर्ट और आपके भाई का सपोर्ट आपकी लाइफ में ऐसे ही बना रहे और उनकी वजह से आपने भी उनसे कुछ ऐसे शिष्टाचार कहें, सीखे हैं और लाइफ में आप ऐसे ही आगे बढ़ते रहिए।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल मैम।
मैं अपने अगला क्वेश्चन ये पूछना चाहूँगी कि आपके मैंने जितने भी गाने सुने ना बदमाशी पे बड़े गाने हैं। तो सिर्फ़ गाने ही हैं बदमाशी पे कि आप रियल लाइफ में भी बदमाश हो?
नहीं नहीं मैम, मैं मैं तो बहुत नॉर्मल सा और वैसा इंसान हूँ। बदमाशी बदमाशी तो ये खैर, ये क्या है, बच्चेपने की बातें ये तो। इन चीज़ों से कभी किसी का भला थोड़ी हुआ आज तक। और सबको सबको पता है कि इस चीज़ का जो अंजाम है ना, वो एटलास्ट गलती है।
हाँ जी।
आदमी क्या होता है ना कि सिर्फ अपनी अपनी सोचता है बदमाशी में कि मैं बदमाश, मैं ऐसे कर दूँगा, मैं वैसे कर दूँगा। यार बैक ऑफ द एंड अपने घर वालों की भी सोचो ना, जो माँ बाप बैठे हैं, अपने भाई बहन हो गए या कोई भी जो भी तुमसे प्यार और लगाव मानते हो, उनका क्या होगा ना तुम्हें कभी कुछ होगा तो।
बिल्कुल।
तो वो चीज़ आदमी को सोच के चलनी चाहिए। बाकी मैं बहुत ही सिंपल इंसान हूँ, मैं कोई बदमाशी नहीं भैया। मैं तो अगर सड़क पर चल भी रहा हूँ ना तो नहीं नहीं मैं बदमाशी का मैं तो वैसे भी वो है ही नहीं कोई।
हाँ, आपको बदमाशी की ज़रूरत नहीं है, आप
सड़क पर चल भी रहा हूँ ना मैं तो तो कोई गाड़ी वाले जैसे होते हैं कि तेज निकाल ली, हॉर्न मार रहे हैं या साइड से बदतमीजी कर दी, गाली दे दी, तो मैं तो ऐसा हूँ कोई दे भी देता है ना, फॉर एग्जाम्पल ऐसे चलो मैं तो गाड़ी में दिखता नहीं क्योंकि मैंने प्राइवेसी के लिए ब्लैक चीजें करा के तो, लेकिन मुझे थोड़ा बहुत दिखता है बाहर से, तो मैं जैसे लेफ्ट में देख रहा हूँ हॉर्न बजा रहा कोई, तो किसी ने कुछ बोल दिया तो मैं तो तब भी ऐसा हूँ, मैंने कि मैंने कोई बात नहीं जा भाई।
हाँ। हाँ। नहीं, आपको ना बदमाशी करने की ज़रूरत नहीं है, आपकी बॉडी ही काफ़ी है, मस्कुलर बॉडी है, आपको देख के ही बदमाश डर जाएँगे।
नहीं मैं वैसे भी ज़रूरत खैर क्या कर, मतलब मैं बेसिकली वैसे सबको भी यही राय दूँगा कि मतलब कभी भी इन चीज़ों में इंसान को कभी पढ़ना ही नहीं चाहिए, ये चीज़ सही नहीं है।
आपकी लाइफ में आपने किस तरह के डाउनफॉल्स देखे हैं, मतलब कैसे उतार-चढ़ाव आए हैं?
Downfall देखा मैं मैंने अपनी लाइफ में पिछले साल,
हाँ जी।
तो जो बेसिकली जो पिछला साल रहा ना मेरा एक साल, वो बहुत ख़राब रहा।
कारण क्या रहा उसके पीछे?
अब उसके पीछे कारण मैम जैसे कि मैं कुछ कुछ बंदे मेरे साथ जुड़े,
हाँ जी।
तो जो वो बंदे मेरे साथ, मेरे से ना वैसे टचवुड लाइफ में ना कभी आज तक कोई गलत इंसान नहीं जुड़ा था कभी भी ज़िंदगी में। हाँ दोस्त मेरे काफ़ी अच्छे, घर वाले तो मेरे खैर चलो ऐसे बिल्कुल भगवान, बाकी कोई अगर मेरी गर्लफ्रेंड भी है ना जो, तो वो भी सारी ऐसी थी कि वो मुझे कुछ ना कुछ दिलाई गई होंगी, मतलब मेरे से कभी वो कुछ ऐसा लेके नहीं गई कि जैसे होता है ना आजकल चल रहा है कि लूट लिया, हाँ, तो वो चीज़ मेरे साथ कभी भी नहीं हुई।
लूटने वाला, हाँ, ट्रेंड है, वो गोल्ड डिगर टाइप्स।
और सारी मतलब कि ऐसे कि प्यार करने वाले और सारे ऐसे मिले इंसान। लेकिन पिछले साल क्या हुआ कि पिछले साल कुछ गलत इंसान मेरे साथ जुड़े, अब जी ठीक है चलो, अब वो जुड़े तो ऐसे काम के थ्रू,
हाँ जी।
वो काम के थ्रू जुड़े और उसके बाद मेरे को लगा चलो ठीक है। अब हम क्या है कि हमारी जैसी खुद की सोच है, हम सामने वाले को ऐसे ही सोचेंगे। तो हम अब जैसे हम गलत सोचते ही नहीं, तो हमने सामने वाले को भी गलत नहीं सोचा।
मैं तो
तो वो काम के थ्रू जुड़े जी। अब वो काम के थ्रू जुड़ते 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 अब ऐसे हो गया कि सिर्फ बातें ही हो रही हैं और काम कुछ हो नहीं रहा, और जो काम भी हो रहा है वो बेसिकली हमारे ही पैसों से हो रहा और फालतू पैसों से हो रहा।
काम नहीं और आपके पैसे भी नहीं आ रहे।
हाँ, तो मतलब ये चीज़ मुझे 7-8 महीने बाद ये चीज़ मुझे रियलाइज़ हुई।
रियलाइज़ हुई।
तो रियलाइज़ हुई मुझे जी ये हाँ, अक्टूबर में। मैं वैसे बेसिकली एक चीज़ बताऊँ क्या हुआ है कि मुझे ना ऐसा फ़ील होता था कि जैसे ये आ, लोग क्या है ना कुछ कराते नहीं है इंसान के ऊपर।
ब्लैक मैजिक।
हाँ, अब पता नहीं ये चीज़, मैं तो खैर देखो हम लोग तो इन चीज़ों में बिलीव नहीं करते, लेकिन मुझे ऐसा कुछ फील होता था कि मतलब बहुत ज़्यादा ओवर द वो कुछ नहीं, लेकिन हाँ मुझे ये चीज़, क्योंकि मैं जैसे जिनसे मेरे प्यार करने वाले हैं, फॉर एग्जांपल मेरी गर्लफ्रेंड है या कोई है, तो मतलब कि वो लोग भी मुझे उस टाइम पे मतलब छोड़ने, वो तो बेचारे बहुत सपोर्ट कर रहे थे, लेकिन मुझे उन लोग, वो लोग मुझे अच्छे नहीं लग रहे थे, पता नहीं।
हम्म। छोड़ने लग गए थे। बुरे लग रहे थे आपको।
मतलब मैं जिनसे बहुत प्यार करता हूँ ना, मतलब वो भी ऐसी लग रही थी मुझे जैसे कि, कि यार पता नहीं क्यों इतना इंटरेस्ट ले रही है, क्यों इतनी सारी चीज़ें कर रही है, और ऐसे मतलब मुझे वो भी नहीं थोड़ी अच्छी लग रही है। मतलब जिसके लिए मैं ऐसे हूँ कि किसी की जान आदमी ले भी सकता हो दे भी सकता है, ऐसी वाली बात हो, तो मेरे को वो भी यार मतलब वो ओवर द टॉप मेरे लिए कर रही है और मुझे कोई फील ही नहीं हो रहा। तो मैं ऐसे चलता रहा चलता रहा चलता रहा चलता रहा, काफ़ी चीज़ें बिगड़ गई फिर हमारी आपस में। उसे भी लगा पता नहीं क्या हो रहा है यार, और वो भी थोड़ा सा अपना फिर, क्योंकि क्या होता है ना कि आदमी,
किस सब कब तक झेलेगा किसी चीज़ को?
हाँ उसने काफ़ी झेली भी वो चीज़ें, और उसके बाद अब वो थोड़ी सी ऐसी हो गई कि यार उस, फिर वो अपना नुकसान उसका हो रहा था, तो वो थोड़ी सी फिर अपना ठीक उसने अपना करना शुरू करा। लेकिन मैं ये देख रहा हूँ कि, कि मैं ऐसा क्यों वो होता जा रहा हूँ। तो अब जब मेरे डॉग की डेथ हुई ना सितंबर में मैम,
हाँ जी।
तो, तो मुझे ऐसा फील होता है कि, कि जैसे जो मेरे ऊपर की जो कुछ चीज़ें थी ना,
वो आपके पेट ने ले ली।
वो, वो अपने ऊपर ले गया।
नहीं, इस बात में फैक्ट है कि नेगेटिव एनर्जीज होती हैं, क्योंकि पॉजिटिव होती है तो जाहिर सी बात है नेगेटिव भी होती है।
हाँ वो तो ऑब्वियस बात है, सारी चीज़ें हैं।
और नेगेटिव एनर्जी सबसे ज़्यादा आपके करियर पे और आपके मेंटल पीस पे ही प्रभाव डालती है। तो आपने जो कहा ना कि आपका पेट, ये रियलिटी है, जो हमारे जानवर होते हैं ना, वो हमारे कष्ट को हर लेते हैं।
तो और वो क्या ना कि जैसे हम कृष्ण, मतलब घर में कृष्ण जी को मानते हैं, मतलब कि मदर और फादर वगैरह, और हमने कृष्ण जी की और राधा जी की वो लगाई हुई है मूर्ति वगैरह, तो उनको ही हम डेली जैसे पूजा मेनली उनकी ही करते हैं।
हम्म।
तो अब ये देखो कि जिस दिन उसकी डेथ हुई थी ना, उस दिन जन्माष्टमी थी, और हम जन्माष्टमी हम कृष्ण जी को ही मानते हैं।
अच्छा।
और मतलब इसके पीछे की ना एक बहुत बड़ी कहानी है। तो मतलब चलो इस कहानी को मैं आपको वैसे जनरली बताऊंगा, खैर आपका ये शो थोड़ा सा वो हो जाए काफी।
नहीं, कोई बात नहीं, बताइए।
अब ऐसा है कि जैसे चार तारीख को मेरी बहन आई घर, मेरी सिस्टर जो है वो पुणे रहती हैं, वो एमडी कर रही हैं डर्मेटोलॉजी में, डॉक्टर हैं वो। तो वो घर आई चार तारीख को। चार तारीख को शमशेर की तबीयत एकदम मस्त, ठीक। चार पांच छह, छह तारीख तक वो रही, वो बिल्कुल सही। छह तारीख को, सात तारीख की सुबह, नहीं नहीं चार को, हाँ चार वो आई थी एक को, चार तारीख की सुबह, चार तारीख की जब वो चले गई, चार तारीख की सुबह, उसके बाद जी जब वो चले गई उसके बाद उसके दो तीन घंटे बाद ही शमशेर की तबीयत खराब हुई, उनके जाने के बाद।
हाँ जी। आप हॉस्पिटल वगैरह लेके नहीं गए हैं?
हाँ तो मैं, मुझे, मैं, आ, मैं उसने, मेरा भाई है छोटा चिराग, तो वो, वो आया कि शमशेर का ना स्टमक ब्लोट हो गया है, छह बजे की बात है।
हाँ।
मैंने कहा ब्लोट हो गया, अच्छा। तो मैंने जाके देखा काफ़ी ब्लोट हो गया था। तो डॉक्टर ने कहा था कि इनका ब्लोट हो जाता है ना स्टमक, तो वो क्या ट्विस्ट कर जाता है, तो डॉग की मतलब डॉग के लाइफ के ऊपर आ जाती है। तो मैंने कहा जी, तो फिर मैं उसी चीज़ को घबराते हुए देख के मैंने वो गाड़ी में बिठाया और मैं सीधा उसे गुड़गांव, गुड़गांव में हॉस्पिटल है डॉग्स का काफ़ी बड़ा है, तो मैं वहाँ पर सीधा ले गया, क्योंकि मैं वहीं ले जाता हूँ बेसिकली, क्योंकि दिल्ली एनसीआर में सबसे बड़ा वही है।
हम्म। हॉस्पिटल।
तो मैं वहाँ ले गया, तो उन्होंने वहाँ पर जाकर उसका जो गैस्ट्रिक इशू वगैरह था वो उन्होंने देखा, तो उन्होंने कहा कि हम इसे एडमिट कर लेते हैं।
हाँ जी।
मैंने कहा ठीक है जी एडमिट कर लो। तो उन्होंने तब उस टाइम पे उसकी जो गैस थी वो ब्लो डाउन कर दी उन्होंने। उसके बाद क्या होता है क्या कि वो कहते हैं कि अगर इसके दोबारा बनेगी ना तो हमें सर्जरी करनी पड़ेगी।
डॉग के आपके।
हाँ, तो मैंने कहा जी कोई वैसे दिक्कत, कहते नहीं उससे वैसे कोई दिक्कत नहीं, कहते नॉर्मल सर्जरी होती है, ज़्यादा बड़ी भी नहीं होती, ठीक होती है। तो मैंने कहा ठीक है जी कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं उसे एडमिट करा के और मैं अपने घर आ गया। घर आने के बाद दो तीन बजे के आसपास मेरे पास कॉल आई हॉस्पिटल से कि आ, उसके थोड़ी और मतलब कि इशू हो रहा है दोबारा।
अच्छा, हालत ख़राब हो रही है।
हाँ, तो तो उन्होंने कहा कि इसकी सर्जरी क्या है ना करनी ही पड़ेगी, आप आ जाइए। तो मैंने कहा ठीक है जी मैं आ जाता हूँ। मैं पहुँच गया, उन्होंने पाँचवीं सर्जरी करी और सात साढ़े सात बजे के आसपास डॉक्टर ने मेरे से कहा कि सर्जरी हो गई है और मतलब इसकी ज़्यादा मतलब उसने कहा कि ज़्यादा इसकी मेजर नहीं हुई, मतलब इसकी नॉर्मल सर्जरी हुई है।
हाँ जी, नॉर्मल मतलब।
हाँ मतलब कि थोड़ी में ही मतलब कि इसका हो गया, मतलब ज़्यादा दिक्कत नहीं थी।
हाँ जी।
मैंने कहा अच्छा ठीक है जी। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, कहते हैं हम इसमें मिनिमम थ्री डेज हॉस्पिटलाइज रखते हैं।
हॉस्पिटलाइज रखा है।
तो मैंने कहा मैंने कहा ठीक है जी।
अब क्या हुआ जी, अगले दिन मतलब कि ठीक है, मैं वहाँ पे उसे आ गया उस दिन चार तारीख को। पाँच तारीख को पूरे दिन वो ठीक रहा, मैं उससे रात को मिल के आया, मैं उसे बढ़िया मिल के अपना और हाँ ठीक है, अब तो वैसे भी वो डॉक्टर कह रहे थे कि ठीक है।
आपके मन में तो हो गया अब सर्जरी हो गई ठीक हो जाएगा।
अब उन्होंने कहा तीन दिन रहेगा। अब छह तारीख को क्या होता है कि मेरे पास दो तीन बजे कॉल आता है हॉस्पिटल से कि आपका डॉग ठीक हो गया, आप उसे ले जाइए। तो फिर मैंने कहा कि यार मैं तो मिनिमम थ्री डेज बोल रहे थे कि, कहते नहीं नहीं वो वैसे ठीक है क्योंकि वो एक्टिव है। अब क्या हुआ कि मैं गया उसे लेकर अपने साथ और मैं घर आ गया। अब रात के मैं उसे जैसे कि मैंने वहाँ चार बजे या पाँच बजे के आसपास मैं उसे लाया हूँ और रात के डेढ़ या दो बज गए।
हाँ जी।
उसने ना क्या कि उसने पी नहीं करा, तो मतलब कि वो टॉयलेट गया नहीं।
हाँ जी।
तो मैंने डॉक्टर के पास फ़ोन करा, मैंने कि ये टॉयलेट नहीं कर रहा जी। तो उन्होंने कहा कि अच्छा बारह घंटे ज़्यादा हो जाएं तो आप इसे ले आना, वो हमें फिर उसे वो कैथेटर होता है उससे फिर वो कराते हैं।
फिर आपको हाँ कौन?
मैं कहा ठीक है जी। अब आप ये देखो कि घर में आया, घर में आके सबसे मिला पांच तारीख की रात को सबसे मिला, अपने मम्मी से अपनी माँ से खूब लाड़ कराया, अपनी माँ के हाथ से उसने खिचड़ी खाई और खाना खा के सबसे मिल के और दो तीन घंटे अपने घर में सोया भी।
आपका डॉग।
हाँ मतलब सोया आराम से। फिर उसका जब फिर उसके बाद मैंने जब कॉल किया था डॉक्टर को दो दिन में, तो फिर सब सब चीज़ उससे सब चीज़ उसकी संतुष्टि हो गई जब सबसे मिल लिया, खा लिया, पी लिया। उसके बाद मैं उसे दोबारा हॉस्पिटल अपना लेके गया।
लेके गया है।
मैं उसे हॉस्पिटल ले गया तो डॉक्टर ने वहाँ पे जाके उसे हमारे सामने ही पी करा दिया और फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि चलो हम इसे ना एक दो दिन और एडमिट कर लेते हैं कि वैसे क्योंकि क्या है ना कि एक तो बड़ी ब्रीड है और फिर सर्जरी भी हुई है, तो आने जाने में गाड़ी में इशू होता ही डॉग को चढ़ने उतरने में।
हाँ। हाँ ताकि जो माइनर से इश्यूज हैं वो भी ठीक हो जाएं।
हाँ तो मैंने कहा कि आ, ठीक है जी आप कर लीजिए। सुबह चार बजे मैं उसे वहाँ छोड़ाया और शायद मतलब कि मैं सो ही रहा था तो मेरे मतलब कि बाबूजी आए। तो बाबूजी ने मुझे उठाया ना तो मुझे ना मेरी माँ की रोने की आवाज़ आ रही थी। तो अब हिम्मत तो इंसान की पड़ती नहीं है खैर बोलने की, तो बाबूजी ने बस ऐसी ही कैसी भी हिम्मत करके उन्होंने बोल दिया कि कि शमशेर नहीं रहा।
आपके लिए बहुत ही मुश्किल टाइम।
तो मतलब कि मैं मैं उस टाइम पे समझ ही नहीं पाया कि मैं कैसे रिएक्ट करूं, क्या करूं।
क्या करूं? संभालूं कैसे खुद को?
मैं मतलब कि मैं बेड पे ही बैठा रहा, मैं ना उठा ना कुछ। मतलब ऐसा होता है ना कि एक इंसान की लाइफ में एक पॉज हो जाती है, जैसे हम वीडियो पॉज करते हैं किसी को, तो मेरे को ऐसा लगा मेरी मतलब कि लाइफ जो होती है ना वो वहीं पर रुक गई।
और मैं मतलब मैं रियलाइज ही नहीं कर पा रहा हूँ कि मैं करूँ मैं करूँ क्या।
कि मैं रिएक्ट करूँ, रिएक्ट कैसे करूँ, उभरूँ कैसे इस चीज़ से?
मेरे को रोना भी नहीं आ रहा क्योंकि वो चीज़ मैं फील ही नहीं कर पा रहा ना मैं वो चीज़ फील कर सकता कि मेरा डॉग नहीं है या शमशेर नहीं है, वो मैं फील ही नहीं कर पा रहा हूँ।
यकीन करना आपके लिए बहुत ही मुश्किल है उस,
तो फिर उसके उसके बाद मैं मैं उठ के गया वहाँ से। अब मम्मी माँ को तो मेरी को इतना ओवर उन उससे लगाव था कि वो तो बहुत बुरी तरह वो रो रही थी वो तो। और फिर मैं और भाई भाई साहब मेरे बड़े और बाकी हम तीन चार और लोग अपने, फिर हम गाड़ी दो लेके अपना वहाँ हॉस्पिटल गए। हॉस्पिटल जाके फिर मैंने
उसको देखा।
हॉस्पिटल में जाके मैंने देखा कि वो उसे इन्होंने वाइट कपड़े में उन्होंने बिल्कुल उसे पैक कर रखा था। तो मैं तो उसे फील करके ही मैं ऐसे बिल्कुल जब मैंने उसे देखा ना, जब मैंने उन्हें वो उस वो कपड़े में से हटाया, तब मैं मतलब कि मैं उसे देख के फील करके तब मैं मतलब कि ऐसे हो गया कि मेरा मतलब कि फिर मैं अपने आप को मतलब ना रोक पाया, ना मैं कभी उस चीज़ को रोक ही नहीं सकता क्योंकि मैं उससे इमोशनली इतना ज़्यादा अटैच था। फिर मैं उसे देख के तब इत, मतलब काफ़ी इतना ओवर मतलब रोया मैं, और मैंने उससे काफ़ी बार बोला कि उठ जा कि उठ शमशेर उठ जा, शमशेर उठ जा।
आपका लगाव, प्यार, आपके आपके इमोशंस अभी भी दिख रहे हैं।
मैं उसके फेस पे काफ़ी देर ऐसे मैंने कि उठ जा शमशेर उठ जा। फिर कुछ नहीं मैम, वो तो खैर अब जो वो चीज़ लिखी हुई थी वो तो लिखी ही हुई थी। बाकी अपना फिर मैं उसे गाड़ी में बिठाया, गाड़ी में बिठा के हम लोग लेके आए अपने घर पे।
इमोशनल
फिर बाकी हमने फिर उसे वहाँ पर अपना करा हुआ है। बाकी लेकिन इसके पीछे ना एक आप ये कि ये चीज़ देखिए कि मतलब वो यार मैं उसे डॉग नहीं मानता, पता नहीं क्यों, मतलब कि मुझे वो चीज़ फील नहीं होती।
नहीं, ऐसा नहीं है, डॉग इमोशंस तो उसके भी थे ना।
मतलब मैं जनरल मतलब कि एक उस चीज़ में उसे मैं डॉग नहीं मानता क्योंकि जो चीज़ उसने हमारे लिए करी ना, अब आप ये देखिए कि इसमें आपको मैं पूरी कहानी में एक वो चीज़ दिखाता हूँ कि वो जब बीमार नहीं हुआ जब मेरी बहन थी, क्योंकि उसे ये था कि मैं इस ये आई हुई है अभी और अगर मैं हॉस्पिटल चला गया तो फिर क्या होगा कि ये जो दो तीन दिन के लिए आती है इतने दिन में तो ये भी वो हो जाएगी थोड़ी सी, तब तक वो बीमार नहीं हुआ। बीमार हुआ वो जब वो चले गई, उसके जाने के बाद। और हाँ एक और चीज, कभी मेरी बहन ने उसे नहलाया नहीं था, उसके हाथ मतलब वो जब आई हुई थी एक दो तारीख में, उसके हाथ से नहाया है, उससे मालिश करवाई है, ऑयल लगवाया, सब कुछ करा उससे पहली बार ही साढ़े आठ साल में।
हाँ जी।
फिर वो अपना चले गई, फिर उसकी तबीयत खराब हुई, फिर उसे हॉस्पिटल ले गए, हॉस्पिटल में एडमिट कराया। ये देखिए कि जब वो तीन दिन में डॉक्टर को छुट्टी देनी थी उसकी, तो उन्हें उन्होंने डेढ़ दिन में ही क्यों दे दी?
हाँ।
डेढ़ दिन में इसलिए दे दी वो क्योंकि उसे घर वालों से सबसे मिलना था।
मिल के फिर वापस आना।
हाँ, तो वो उस दिन रात को आया, सबसे मिला और फिर वो गया वापस, खाना वाना खा के सब कुछ। उसके बाद आप ये कि उसे ये पता था कि ये बंदे ऐसे हैं कि ये ना कुछ भी हमारे लिए कर सकते हैं। तो उसने ना मेरे पास ना सीसीटीवी, मैं अपनी सिक्योरिटी अगले दिन भेज के ना मैंने हॉस्पिटल की सीसीटीवी फुटेज निकलवा ली थी सारी कि इन्होंने अपनी तरफ से तो कुछ नहीं हुआ।
चेक करवाने के लिए कि कोई गलती तो नहीं हाँ।
लेकिन आप लिटरली मानोगे उन डॉक्टर्स की मैं उनको मतलब हेड्स ऑफ करता हूँ कि जितना लोग इंसान पर नहीं करते ना जोर लगाते, उन्होंने मेरे डॉग पर लगाया। वो वीडियो, वो वीडियो मेरे पास प्रॉपर।
उन्होंने अपनी तरफ से वेल ट्रीट किया।
तो हम वहाँ पे भी सेटिस्फाइड हो गए। उसके बाद जी मतलब कि उसने ना कोई भी चीज़ ऐसी लूप होल नहीं छोड़ा कोई कि कि मेरी माँ या मेरे घर वाले परेशान हो किसी चीज़ से। तो मतलब वो एक डॉग नहीं था। एक हाँ एक और चीज़ की अब क्या होता है कि जैसे हमने वो बरी कर दिया, सब कुछ कर दिया, तो हम जैसे इंसान के बारह तेरह दिन करते हैं ना, तो ऐसे ही हम हमने भी डॉग अपने डॉग के ऐसे ही करे शमशेर के।
पूरे आपने तेरह तेरह।
हाँ अब तेरहवें दिन क्या करते हैं कि जनरल पता नहीं लोग करते हैं नहीं, क्या होता है कि इंसान की मतलब कि जो आदमी की डेथ होती है तो उसकी जो राख होती है ना, उसे लोग घर में लाके छानते हैं उसके रूम में।
हम्म।
उसमें ना ये दिखता है कि अगला जन्म कौन सा मिला।
अगला जन्म कौन सा कौन सा है? एक छवि सी बन जाती है।
तो मैं हाँ तो मैंने अपने हम मेरी माँ ने मतलब कि हम वहाँ उसके उस पे से लाए और वहाँ पे ला के उसके रूम में नीचे और छान दी और उस दोनों तरफ से दरवाजे बंद कर दी रात को, और उसके ऊपर एक तांबे की जो बड़ी सी वो होती है ना थाल टाइप, वो रख दी। आप बिलीव नहीं करोगे कि उसमें सुबह एक बच्चे के पैर मरे हुए थे, बच्चे के पैर बने हुए थे।
बच्चे के पैर बने हुए थे।
मेरे पास फोटो है उसकी, और वो फोटो भी इतनी क्लियर है ना मैम कि फोटो ऐसा होता है ना, फोटो खींचते हैं तो थोड़ी बहुत क्लियर अनक्लियर हो जाती है। मतलब आप ये देख लो कि सामने से वो इतने क्लियर थे कि साफ पता लग रहे थे कि बच्चे के पैर हैं। तो बस यही है कि हम ये खुशी हुई उस चीज की कि चलो उसे एक इंसान का जन्म मिल गया, बाकी अब अपना ठीक है, खुश रहे अपना, और हमारे साथ ही रहता है। खैर वैसे तो ऐसी कोई
आपके पास वापस आएगा और आपके चेहरे पे और आप इस समय बात भी कर रहे हैं ना, आपके इमोशंस बता रहे हैं कि आप इतने ज़्यादा जुड़े हुए थे उसके साथ।
नहीं, नहीं बिल्कुल
आपने बताया ना आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा Downfall ही वो था जब वो गया आपकी लाइफ से।
मैं वो था,
कोई नहीं वापस आएगा किसी ना किसी अलग रूप में आपकी लाइफ में वापस से।
हम तो हम वैसे तो खैर वो गया कहीं नहीं, मेरे से बच के कहीं नहीं जा सकता वो, यहीं मेरे पास ही रहता है।
हम्म।
अब तो ऐसा हो गया है कि हर दूसरे तीसरे दिन तो आंसू वैसे भी उसके लिए निकल ही जाने हैं, मैं सच बताऊं तो मेरे वैसे भी जनरल निकल ही जाते हैं उसकी फोटो या वीडियो देख के। हाँ मैं काफ़ी ओवर मतलब कि उससे एक लगाव, और ऐसा होता है कि सोचते हैं कि जैसे दूसरा ले लें तो फिर, लेकिन वो अब एक हिम्मत सी भी नहीं होती।
इतना प्यार है आपको उससे। हाँ, क्योंकि सेम फिर ये होता है ना कि आप इसके साथ जुड़ोगे, फिर ये चीज़ें अगर दोबारा होंगी तो
हाँ तो वो दोबारा भी होंगी। बाकी फिर एक चीज़ ये भी है कि यार कभी भी ना किसी की कमी कोई पूरी नहीं कर सकता।
हाँ।
वो मेरा पहला डॉग था, और जो उसकी जो एक वो थी ना, वो हमेशा हमारी लाइफ में एक जो उसकी स्पेस है वो हमेशा एक अलग ही रहेगी। उसकी वो स्पेस कभी कोई ना फिल कर पाएगा ना कोई। और ऐसा नहीं है कि हम दूसरा लाएंगे या उसे प्यार नहीं करेंगे या उसे ढंग से नहीं सब कुछ करेंगे ऑब्वियसली, लेकिन वो स्पेस नहीं पूरी हो सकती कभी भी।
लेकिन वो हाँ, क्योंकि उसकी अपनी अलग वे था कि जो बॉलीवुड है, आप बॉलीवुड में जाना चाहते हैं, आप डेब्यू करना चाहेंगे बॉलीवुड में?
अपनी उसकी एक अलग ही वो थी। हाँ जी। मैम करेंगे तो सब चीज़, लेकिन बस ये है कि थोड़ा सा प्रोसेस हम लोग कर रहे हैं। वैसे मेरा खैर वेब सीरीज़ की प्लानिंग मेरी चल रही है।
हाँ जी।
हाँ, तो जो वेब सीरीज़ हम लोग करेंगे वो काफ़ी बड़ी करेंगे और अच्छी करेंगे, मतलब कि वो होगी बॉलीवुड लेवल की ही, वो आएगी भी अच्छे ही प्लेटफॉर्म पे जहाँ पे सारी ये बॉलीवुड हॉलीवुड वगैरह की मूवीज़ वगैरह सारी आ रही, उन्हीं किसी प्लेटफॉर्म पे आएगी।
तो जो ये आप कह रहे हैं वेब सीरीज़ आप करेंगे बड़े लेवल पे, इस इसको आप डायरेक्ट प्रोडक्ट सब कुछ आपकी तरफ से ही है?
हाँ, मतलब कि बेसिकली जो इसमें जो अमाउंट रहेगा वो हम लोगों का ही रहेगा, लेकिन हाँ शायद उसमें थर्टी से forty percent we will get back.
Okay sir. मतलब आपका अपकमिंग प्रोजेक्ट जो है ये वेब सीरीज़ ही है।
हाँ, ये मेरा जो अब बड़ा जो प्रोजेक्ट होगा वो वेब सीरीज़ का होगा, तो वो फेब में या मार्च में हम लोग प्लान कर रहे हैं।
आपको यूपी में और हरियाणा में क्या डिफरेंस नज़र आता है वहाँ के लोगों में और यहाँ के लोगों में?
मुझे ऐसा लगता है कि हरियाणा के जो लोग हैं ना वो ज़्यादा थोड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड है।
हाँ, खुले दिल के हैं ना?
हाँ, और और हम क्या है ना कि वो हमारी है आवाज़ ज़्यादा ठेठ, तो वो ऐसा लगता है कि जैसे प्यार से भी बात कर रहे हैं तो ऐसे लगता है जैसे लट्ठी दे रहे हो, जैसे बदतमीजी कर रहे हो, लेकिन हम वो कर ही प्यार से ही रहे होते हैं।
लठ हाँ, हाँ, लठ बजा रहे हैं।
तो ये मुझे एक मेजर फर्क लगता है। बाकी हैं तो सब एक ही इंसान, तो सब एक ही हैं।
हाँ जी।
हाँ।
तो जब आपने कभी यूपी के आर्टिस्टों के साथ जब काम किया है, कभी भाषाएँ जो वो बोलते हैं यूपी वाली या कभी आपको ऐसी चीज़ें अच्छी लगी है या बुरी लगी है?
नहीं नहीं, बुरा मेरे को कभी भी नहीं लगा। सबकी अपनी एक अपनी क्या है ना कि हर एक की एक एक पहचान है, तरीका है, एक हर स्टेट की एक बोलने का तरीका है।
हाँ जी।
तो बुरा कभी भी किसी का कुछ नहीं लगा, सारी जगह के सभी इंसान अच्छे ही मिले हमेशा।
इन इस हरियाणवी इंडस्ट्री में जाने के लिए आपका तो आपके भाई का सपोर्ट था। कोई नॉर्मल इंसान अगर चाहे तो कितना डिफ़िकल्ट हो सकता है उसके लिए?
अगर हमारे पास आएगा तो कोई डिफ़िकल्टी नहीं है मैम। हाँ, मेरा खुद का ही प्रोडक्शन हाउस है, मेरा यूट्यूब पर रेशम म्यूज़िक के नाम से मेरा चैनल भी है।
हुँ।
और हम लोग अब क्या कर रहे हैं कि हम लोग सिर्फ नए आर्टिस्टों को ही सपोर्ट कर रहे हैं। बेसिकली अभी मैंने हिसार में भी कुछ दिन पहले इवेंट करा था, तीन चार दिन हो गए होंगे आई थिंक. तो वहाँ पर भी हमने यही था कि जो जो जिसको जो भी अपना टैलेंट दिखाना चाहता है वो आ सकता है, और हम हर किसी का खुले दिल से एक स्वागत कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। किसी नए बंदे को आना भी है तो वो हम लोग रेशम म्यूजिक से कांटेक्ट कर सकता है, हम पूरा सपोर्ट करेंगे।
हाँ जी, तो मैं अपने दर्शकों को ये बोलना चाहूँगी कि सर का रेशम म्यूज़िक प्रोडक्शन हाउस है, जिसको भी अपनी स्टार्टिंग करनी है सर के प्रोडक्शन हाउस से कर दें।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
न्यू कमर्स को मौका मिलेगा।
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल जी।
तो जो आपके फ्यूचर प्लान्स हैं और वो आप कुछ बताना चाहेंगे और जो आपके फैन्स हैं, जो आपके इतने सारे फॉलोअर्स हैं, उनके लिए क्या करना चाहोगे आप? क्योंकि वो इतना प्यार करते हैं आपको, तो उनको भी बदले में प्यार मिलना चाहिए।
मैम एक तो जो ये लोग हैं ना, मैं इन्हें फैंस जनरली मैं बोलता नहीं, क्योंकि क्या है ना कि हम अगर लाइफ में आज कुछ है ना, वो हम इन लोगों की वजह से ही हैं।
हाँ।
इन लोगों का जो एक प्यार और एक आशीर्वाद हम लोगों से जुड़ा हुआ है ना, तभी हम ऊपर बढ़ रहे हैं। और अगर ये लोग हमसे प्यार करना छोड़ दें या कर, मतलब कि ना वो करें, तो हम लोग क्या है फिर, कुछ भी नहीं।
हाँ, इनके बिना कुछ नहीं है। कुछ भी नहीं।
सेम नॉर्मल एक इंसान की तरह ही फिर हम भी हैं।
बिल्कुल।
तो फैंस नहीं है ये सारे ही, जो कुछ फैमिली है, भाई बहन जो भी कुछ, तो सारे ये सब मेरे वही हैं।
फैमिली है।
और इनके लिए ये है कि काफी बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स हम अब गाने के अभी और भी आ रहे हैं। अब क्या है कि मेरा एक फ्लो जो टूट गया था, वो फ्लो अब नहीं टूटेगा, वो फ्लो अब बना रहेगा।
हाँ जी। वापस ही कर रहे हैं आप?
हाँ, तो सारी चीज हमेशा अब बड़ी करेंगे, अच्छी करेंगे और जो पसंद आएंगे लोगों को वो करेंगे।
हुँ। मैंने बहुत सारे ऐसे सेलिब्रिटीज़ देखे हैं बड़े-बड़े, जो क्या करते हैं, नाम तो नहीं लूँगी मैं, लेकिन अपनी फैन्स को बहुत ज़्यादा डिसरिस्पेक्टफुली बिहेव करते हैं उनके साथ, जबकि उनके फैन्स की वजह से ही हैं वो जो आज हैं।
मैम वो तो ऑब्वियस।
अगर मूवीज़ हो चाहे सॉन्ग्स हो, अगर आपके फैन्स नहीं देखेंगे तो आप कुछ भी नहीं हो। तो उन लोगों को आप क्या कहना चाहोगे कि कहो भी कि किस तरीके से ट्रीट
मैम पता क्या होता है, एक वो आ, कहानी आप लोगों ने सुनी होगी कि जब इंसान नया नया फेम या नया नया पैसा देखता है ना, तो वो बौखला जाता है।
हाँ जी।
तो उन लोगों के साथ भी क्या है ना कि यही चीज़ है, जो आदमी एक होता है इंसान जो शुरू से ही अपनी लाइफ में ठीक आया है, तो उसे क्या है ना कि ये चीज़ों से उसे वो, मैं आपको बताऊं अपना, तो मैं ना बल्कि जब से मैं कुछ, चलो ऐसा तो कुछ भी नहीं करा हम लोगों ने, लेकिन जो भी मैंने थोड़ा बहुत हमने अभी तक लाइफ में करा है ना, मैं अगर कुछ जैसे मुझे जानते भी हैं कुछ लोग या कुछ भी, तो मैं जब से इस फील्ड में आया हूँ, जब से मैं कुछ बनाऊँ ना, मैं तब से तो ऐसा लगा लूँ कि आप मैं और बहुत ज़्यादा डाउन हो गया हूँ।
हाँ।
जो पहले मैं थोड़ा ऐसा इंसान था कि लिमिटेड लोगों से बात करनी, हर किसी से बात नहीं करनी और थोड़ा अपने आप में रहना और नॉर्मल गए आगे बस। अब मैं थोड़ा ऐसा हो गया हूँ कि कोई भी हो, मैं तो हाथ जोड़ के बात करने की आदत है मेरी तो, और मैं इसी तरीके से हर किसी से मिलता हूँ।
नमस्कार।
बाकी मैं उन लोगों से भी कहूँगा कि कुछ नहीं होता, किसी को कुछ दिखाने से कुछ होगा नहीं, एक अपनी ही इंसान इमेज खराब कर लेता है।
हाँ।
और ये सोच लो कि तुमने जिस, जित, जितने आदमियों को दिखाई उतने आदमी तुम्हारी लाइफ से कम हो गए,
कम हो गए, कि जो लोग आपसे प्यार करते थे वो हेट करने लगेंगे।
बस।
आपका फ़ेवरेट सिंगर कौन है?
Ma'am as such favourite singer तो मेरा सच बताऊं कोई ऐसा है नहीं, क्योंकि मैं एज सच गाने क्या है कि ज़्यादा कुछ सुनता भी नहीं, और सुनता हूँ तो थोड़े बहुत अपने हरियाणवी सुन लिए, और नहीं तो फिर इतना कुछ गाड़ी में आते जाते ही सुनता हूँ, तो फेवरेट ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं है कि कोई फेवरेट सिंगर प्रॉप कोई हो।
हुँ। अगला सवाल आपकी इंडस्ट्री से और पंजाबी इंडस्ट्री से था मेरा, कि आपको पता होगा कि पंजाब की इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा फ़ेमस हो रहा है कि ड्रग्स बहुत चलन हो रहा है ड्रग्स का।
हाँ जी। हम्म।
तो क्या अब ये हरियाणवी इन इंडस्ट्री जो है, इस चीज़ से इन्फ्लुएंस हो रही है? यहाँ पे भी ये सारी चीज़ें स्टार्ट हो गई हैं?
मैम ये चीज़ें क्या है ना कि मैं एक पर्टिकुलर ये किसी स्टेट की या किसी उसकी नहीं रह गई है।
हम्म।
गलत चीज़ें, ड्रग्स तो ये सारे इंडिया में ही हो रहे हैं।
हाँ जी।
लेकिन क्या होता है ना कि एक ये इंसान टू इंसान डिपेंड करती है। फॉर एग्जांपल हम स्कूल में होते हैं तो स्कूल में हमारा ग्रुप होता है। अब ग्रुप में से ये लगा लो कि मैं मैं ऐसा हूं कि मैं ड्रिंक, स्मोक, मैं कुछ भी नहीं करता हूं, ठीक है। अब मेरे आसपास के जो 90% मेरे दोस्त हो गए या फिर मेरे ग्रुप हो गया, अब वो सब करते हैं। तो आदमी को खुद में एक अंदरूनी शक्ति होनी चाहिए ना उन चीज़ों से इन्फ्लुएंस ना होने की। अब मैं उन चीज़ों से नहीं होता इन्फ्लुएंस,
हाँ। रोकने की क्षमता।
तो मैं जैसे उन चीज़ों से नहीं इन्फ्लुएंस हुआ तो सामने वाला कोई और भी ट्राई करेगा तो वो भी नहीं होगा। ये तो क्या है ना कि एक ब्लेम लग गया है बस कि सब कर रहे हैं, सब कर रहे हैं, सब कर रहे हैं। नहीं, ऐसे भी लोग हैं जो नहीं कर रहे हैं।
बिल्कुल।
लेकिन हाँ ये है कि वहां पे पंजाब में थोड़ा सा इन चीज़ों को लेकर ओवर हो गया, लेकिन अब काफ़ी स्ट्रिक्टनेस मैंने देखी हुई है। बाकी लेकिन जिसे जो करना है वो तो वो करेगा। जब तक आदमी क्या है ना, जब तक ठोकर नहीं खाता ना किसी भी चीज़ में, वो तब तक मानता नहीं है।
पंजाब का नाम मैंने इसलिए लिया क्योंकि इस इंडस्ट्री में ना चीज़ें बहुत खुल के तरीके से होती हैं। कहते हैं हाँ भाई हम देसी ठर्रा पी रहे हैं तो पी रहे हैं, ड्रग्स कर रहे हैं तो ड्रग्स कर रहे हैं, क्योंकि अभी मूवीज़ भी आ चुकी है पंजाब के ऊपर कि ये सारी चीज़ें वहाँ पे बहुत ज़्यादा हैं।
पी रहे हैं, बिल्कुल कर रहे हैं। हम्म।
हाँ जी सर। तो आपकी फैमिली के बारे में आपने इतना सब कुछ बताया, आपकी माँ के साथ जो आपका लगाव है वो कितना है? क्योंकि माँ जो होती है ना लाइफ में सबका अलग-अलग स्पेस होता है, लेकिन माँ का जो होता है वो एक अलग ही होता है।
मेरी माँ के साथ ऐसा है मेरा कि कि मैं सबसे पहले सुबह रूम से उठ के आऊँगा ना, तो मुझे ना मेरी माँ दिखनी चाहिए सबसे पहले। कोई भी होगा घर में, जैसे अम, काम करने वाले हैं या मेरा भाई छोटा हो गया, तो मैं सबसे पहले उससे, अगर मुझे सामने, मैं रूम से बाहर निकलती सामने किचन है, तो मैं उससे पूछूंगा कि कि मम्मी कहाँ है, मुझे नहीं दिखेंगी तो मम्मी कहाँ है, तो वो कहेगा कि वो ऊपर पूजा कर रही हैं या बाहर कुछ अपना पेड़ वगैरह में पानी डाल रही हैं, कुछ भी अपना काम कर रही हैं। तो मैं सबसे पहले उनके पास जाऊंगा। मेरी सुबह की शुरुआत ही ऐसी होती है कि मैं उन्हें कम से कम दो तीन मिनट तक हक करके रखता हूँ और हक करके पट खड़ा रहूँगा बस जस्ट।
हाँ जी।
वो मुझे आ, जैसे मैं तो मेरी हाइट थोड़ी लंबी, तो मेरी माँ मेरी यहाँ आएंगी तो मुझे यहाँ पे वो किस कर देती हैं, तो सो फिर मैं उन्हें जब फोरहेड पे किस कर दूंगा तो फिर फिर उसके बाद मेरे एक डे की शुरुआत होती है। तो मेरी माँ से खैर मेरा काफ़ी ओवर लगाव है, मतलब कि ऐसा लगता है कि हाँ अब मैं दिन में कुछ कर पाऊंगा।
सुकून मिलता है, एक उम्मीद बढ़ती है आपकी।
एक वो है ना कि एक माँ ऐसी होती है कि वो अपने बच्चों के लिए ना कुछ भी कर जाती है।
हाँ।
तो बस वो ये है कि उनके जो हमसे उम्मीद है और हम हमसे जो उनकी एक वो है ना कि ये कुछ अच्छा करेंगे उन्हें खुशी होगी, तो बस वो चीज़ उनके लिए हमेशा करनी है बस।
हम्म। वैसे भी माँ तो माँ होती है, चाहे माँ अमीर हो चाहे गरीब हो, वो ये नहीं देखती, बस बच्चों की ज़रूरतों के हिसाब से माँ काम करती है।
कुछ नहीं, इनसे इनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो ये है कि हम कितने ही बड़े हो जाएं, हम भले ही पचास साल के भी हो जाएंगे ना, तो भी उनका ये होगा कि फ़ोन करके या हमारे घर में या कुछ भी कि कहाँ है, क्या कर रहा है, कैसा है।
हाँ जी।
तो वो ये है कि माँ से कुछ भी हम बोल भी, चलो क्या होता है कभी कभी जैसे लोग गुस्सा कर देते हैं, बोल देते हैं, ठीक है, मैं तो खैर कभी नहीं करता, ना मैं कर सकता कभी। तो लेकिन उसके बाद भी ना वो ऐसी होती है कि वो आ ही जाती है कि ले खाना खा ले, ले ये कर ले कि कोई बात नहीं, मतलब कि वो अपने आप ही सारी चीज़ों को ना, मतलब माँ जैसा कोई मेरे हिसाब से रोल कभी कोई प्ले नहीं कर सकता।
हाँ जी। मैनेज करती रहती है।
और फिर माँ तो फिर माँ ही होती है ना,
हाँ, माँ की जगह तो कोई नहीं ले सकता लाइफ में।
माँ की जगह कभी कोई नहीं। वो तो मैं ये बल्कि एक बार को ये मानता हूँ कि भगवान से ऊपर भी माँ बाप होते हैं।
माँ
भगवान सुख और दुख दोनों देता है, माँ बाप लेकिन हमेशा सुख ही देते हैं,
हाँ, ये तो आपने बिल्कुल फैक्ट बोला है। माँ-बाप हमेशा हमारे हित में ही चाहेंगे।
हमेशा सुख ही देते हैं हमेशा।
कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें बुरी लगती हैं कि भई शायद नहीं मम्मी बहुत ज़्यादा कर रही हो, लेकिन उनकी नज़र से देख के पता चलेगा कि नहीं वो चीज़ें सही हैं।
सबको सब चीज़ें रियलाइज हो जाती हैं एक टाइम पे आके, हर कोई उस फेस में आता है।
हाँ। आपकी माँ आपको कहती नहीं है कि शादी कर लो बच्चे?
शादी का माँ, क्योंकि एक्चुअली क्या है कि मैं ना घर में सबसे छोटा हूँ।
हाँ।
हाँ, तो अभी बड़े भाई साहब हैं वैसे तो मेरे, अब जैसे उनकी करेंगे फिर हमारा है, लेकिन मेरा बेसिकली मैं सच बताऊं तो मैं मन सा ही नहीं है एक, पता नहीं क्यों करना करी तो अगर किसी एक से हुई तो उससे हो जाएगी, अगर नहीं हुई तो फिर किसी से नहीं करूंगा।
तो तो आपको किस तरह की बीवी चाहिए? आपको क्या क्वालिटीज़ चाहिए एक लड़की में?
ऐसी कोई अपनी कोई डिमांड नहीं है वैसे मैं सच बताऊं तो। मैं तो बल्कि ऐसा हूं कि मैं बहुत ही एडजस्टेबल सा इंसान हूँ, मुझे कभी किसी चीज़ से कोई दिक्कत नहीं होती। बस मुझे ऐसा है कि एक सबसे पहले तो ऐसा नहीं है कि कोई बिल्कुल हाउस वाइफ ही चाहिए हो या कुछ भी ऐसा कुछ नहीं, ट्रस्टवर्दी हो, अपना लॉयल हो इंसान और रिस्पेक्ट बस, और उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं चाहिए।
आपकी <laughs> पर्सनल है, मेरा खुद का ओपिनियन है।
हाँ जी।
आपकी हाइट इतनी अच्छी है, आपकी हाइट के हिसाब से बहू ढूँढना बहुत मुश्किल है सर।
नहीं, मैं जो ढूंढी हुई है वो है, उसकी हाइट भी अच्छी है।
अच्छा, सर आप हमारे शो पे आए और आपने इतनी अच्छी-अच्छी बातें करी, आपसे बात करके मुझे पर्सनली बहुत मज़ा आया और आपके जो पर्सनल ओपिनियंस थे बहुत अच्छे थे और आपकी पर्सनैलिटी तो मैं क्या ही बोलूँ।
ये तो मैम एक स्वभाव है कि आप लोगों ने बुलाया, हम लोग आए, आप लोगों से मुलाकात हुई, अच्छा लगा काफ़ी।
हाँ।
बाकी हम, हम तो ये है कि आप हमें जब भी बोलोगे हम तो हमेशा रेडी हैं आने के लिए, कभी भी आप बुलाओगे ऑलवेज रेडी हैं।
आपका शो की एंडिंग होते वक़्त आप अपने हेटर्स को कुछ बोलना चाहेंगे कि
नहीं नहीं, हेटर्स को ब- कुछ नहीं ऐसा बोलना चाहूँगा, बस देखते रहना,
हाँ, मैं करता रहूँगा।
बस नज़ारा देखने लायक होगा हमेशा।
Thank you sir.